रादे रादे दोस्तों आज 25 सितंबर है तो आज है परवर्तनी एक अदसी तो दोस्तों मैं अपने काना जी को एक अदसी में पंचाम रश से कैसे इसनान कराती हूँ तो मैं आपके साथ सेर कर रही हूँ तो सबसे पहले मैं तुलसी की माला निकाल लेती हूँ मैं हमेशा पना के रखती हूँ जब नहलाती हूँ जब ही निकाल लेती हूँ और अपने काना जी के बस्त्र निकालते हुए हम अपने काना जी को कराएंगे पंचाम रश नान ये मैंने कासी की थादी ले ली हूँ इसी कि आप देख रहे हैं ये मैं चंदन से मैं डेली नहीं बनाती हूँ ब्रस पत और एक अदसी के दिन ही मैं ऐसा करती हूँ नहलाती मैं इसी थाली में हूँ फूलों का आसन दे देती हूँ तुलसी दल रख देती हूँ और यहां मैंने फूल और तुलसी रख के अपने काना जी को यहां पर में बिठा दूँगी और अपने काना जी को अब ये मैंने सुद्ध जले लिया है जैसे आप देख रहे हैं और काना जी का इशनान सुरू होने वाला है और सबसे पहले में थोड़ा सा जलीन के कंदे से डालते हुए और अपने काना जी का हम पंचा मरत किश्नान कर उठाने जा रहे हैं तो ये दही ली है मैंने दही से हलके हातों से मालिस करते वे ऐसे हलकी हातों से मैं अपने कानाजी की मालिस करूँगी दही से हमारे कानाजी भोत ही चमक जाते हैं और थोड़ा सा सुद्ध जल डालूँगी इसके बाद मैं दूद लूँगी और पंचमरस से दोस्तों मैं एकादसी ब्रस्वत खास्ति थी पही पंचमरज से ईस्नान कराती हूं, डेली में सादे जल से ही कराती हूं ये मैंने सहद लिया है और पंचमरज में सहध, दूद, दही, गंका जल, और सक्कर, ये ही चीज़े आती हैं दोस्तों गी में थोड़ा कम ही लूँगी क्योंकि फिर चिकनाहट जादा हो जाते हैं दोस्तों, तो हलके हातों से में मालिस करते हुए काना जी की, थोड़ा सा सुद्ध जल डालूँगी, और अब में सक्कर डालूँगी, सक्कर थोड़ा जादा डालूँगी, क्योंकि जो चिकनाहट होती है हमारे काना जी के घी और दही दूद बगएरा की वो सारी सक्कर से निकल जाती है तो अब हमने काना जी के हलके हातों से मालिस करेंगे चेहरे की और हातों की और काना जी का रूप ऐसा निखर के आएगा और सब चिक नाहर चली जाती है सक्कर से दोस्तों ये हमारा सुद्ध जल आप में सुद्ध जल लेते हुए अपने काना जी का इसनान करांगी देखे कितने सुन्दर लग रही है तो अब ये हमारे काना जी ने इसनान कर लिया है और ये पंचामरत जो है ये परिवार में प्रिशाद चरूप हम इसको ग्रहाण कर लेते हैं और जो जिस दिन साधा जल होता है उस दिन में गमले वगेरा में डाल देती हूँ ऐसे नहीं डालना चाहिए पैरो वगेरा में नहीं लगना चाहिए जल और अच्छे से पानी पोच लेंगी देखिए काना जी कितने खुस हो रहे हैं नाने के बाद तो अच्छे से मैं पानी से टोबल से उनकी अच्छे से पानी साफ कर लूँगी पानी नहीं लगा रहना चाहिए ने तो वहीं पे काला सा हो जाता है इसलिए मैं अच्छे से सारा पानी साफ कर दूँगी काना जी के सरीर से तो देखे दोस्तों कितने निखर के आए हमारे काना जी पंचम नस्सिन हने के बाद और अब हम अपने काना जी को पनाएंगे बस्त्र ये मैंने सारे एक्च गई खटे करके रख लिए हैं इनका बस्त्र बगएरा मेरे को पहनाने हैं तो ये इनकी यलो कलर की ड्रेस है यलो कलर हमारे काना जी को अती पिर रहे हैं तो ये मैंने ड्रेस इनकी खुद ही घर पे अपने आप ही बनाई है मुझे मार्केट के इनके बस्त्र पसंद नहीं आते दोस्तों क्योंकि उनमें बुक्रम बगरा लगा हुआ हो तो इतने हार्ड होते हैं ऐसा लगता है जैसे कि हमारे काना के चुभेंगे इसलिए मैं इनके बस्त्र घर पे ही बनाती हूँ अगर आपको इनके ड्रेस वगरा की वीडियो अगर देखनी हो तो मेरे को कमेंट करके बताना मैं बो भी आपके साथ सेयत करूंगी तो मैंने देखी ये टिच बटन भी लगाए हैं इनकी ड्रेस में तो ये पहन चुके हैं हमारे काना जी ड्रैस और इसके साथ मैंने दोस्तो यलो कलर का डूपट्टा भी बनाया है जैसे आप देख पा रहे हैं ये मैं सोल्डर से डालते हुए पीछे से घुमाके और हाथ से करते हुए इधा लगा दूंगे और ये हमारे काना जी के कड़े हैं जो मैंने इनके हार और कड़े मैचिंग के लिए थे कैमरे में इतने अच्छे नहीं लग रहे होंगे दोस्तों लेकिन ये बहुत अच्छे लगते हैं ये तुलसी माला है दोस्तों तुलसी माला तो मैं हमेशा पहनाती हूँ और ये इनका एक हार है जो कड़े और ये मैचिंग का है एक ही साथ मैंने लिए थे कैम एम इतने अच्छे नहीं लग रहे होंगे लेकिन दौश्टों ये बहुत अच्छे लगते हैं तो ये हमने इनको पहना दिया है और मैं इनको एक वैजनती माला भी आज पहनाऊंगी वैजनती माला भी बहुत पसंद होती है यह मैंने पहना दी है वैजनती माला और अब हम अपने काना जी के लगाएंगे बिग देखिए जैसे सिंगार हो रहा है अमारे काना जी कितने सुन्दर लग रहे है यह मुकुट है थोड़ा बड़ा है मैं डेले में इसे नहीं लगाती हूँ डेले में दोस्तों मैं छोटा छोटे लगाती हूँ आज भी सेती थी है तो मैंने लगा दिया है वैसे इतना सिंगार मुझे नहीं करना पड़ता है ये मेरे कानों के है काना जी के और इस पर एक गमाता है जिस से छिपकने वाला लग जाते हैं तो ये मैं और कानों पे इनके लगा दूँगी मेरे कानाजी का आखो का मेकट अरा हुआ है तो मुझे इतना नहीं करना पड़ता ये इत्र है चंदन का हमारे कानाजी को इत्र भी बहुत पसंद है यह मैं लगा रही हूँ अपने कानाजी के इत्र काफी अच्छी खुश्बो है तो ये लगा दिया हमने इत अब हमा काना जी के लगाएंगे चंदन का तिलक तो दोस्तो ये तुलसी की सूखी उई तुलसी की लगडी है इसी से मैं काना जी को अपने तिलक लगाती हूँ जैसे घर में तुलसी सूख जाती है उसकी में लकडी तोड़के रख लेती हूं दोस्तों तो इसी से मैं जैसे चंदन इसी से लगा रही हूं तो ये हमारे काना जी के लगगा चंदन का तिलग अब हमारे काना जी हो गए हैं तयार और अब हम चलते हैं काना जी को मंदिर में बिठाने तो चलिए काना जी और यहां मैं मंदिर में ले आई हूँ सिंगाशन पे फूल बिचा आई हैं अपने काना जी के और मैंने अपने काना जी को बिठा दिया है मंदिर में अब हम अपने काना जी को फूल अरपन करेंगे तुलसी अरपन करेंगे फूल में डेली चड़ाती हूँ चाय मेरे दोई फूल चड़ाऊं में डेली चड़ाती हूँ और तुलसी भी चड़ा दिये तुलसी दोस्तों मैंने पर्सों तोड़ की रखी थी क्योंकि आज एका दसी है कल संडे था संडे में और एका दसी में तुलसी को नहीं तोड़ा जाता इसलिए मैंने सटटे को तोड़ के रखी थी तो थोड़ी सूख गई है कोई बात नहीं ये हमारे काना जी की बांसुरी और बांसुरी मैंने दे दी अपने काना जी को और मैं अपने काना जी को सिंगार के बाद दिखाऊंगी आए ना और काना जी से दिंती करूंगी देखिए आपका सिंगार कैसा हुआ है और अप लगाएंगे हम अपने काना जी को भोग सबसे प सब सूखे मेवे और फल वगेरा का ही भोग लगाऊंगी अपने काना को जो हम गिरहन करेंगे वो ही मैं अपने काना जी को आज सूखे मेवे फल वगेरा इसी का मैं भोग लगाऊंगी और मैं काना जी को और ये मैं भूग रखते हुए अपने काना जी को मैंने भूग रख दिया है काना जी को और अपने हाथों से थोड़ा काना जी को भूग लगाऊंगी सबसे पहले मैं दूद पिलाऊंगी काना जी को मैं रख के यूँ ही नहीं चले जाती दोस्तो मैं अपनी हाथों से कोसिस करती हूँ भगवान जैसे मेरे हाथ में से लेके खाएं ऐसी भावना बनाती हूँ हम कुछ दे नहीं सकते भगवान को सब भगवान का ही है लेकिन हम मन में ये होना चाहिए कि हम भगवान को अरपन करके ही गिरहन करें जो भी भोग लगाएं वो पिरशाद बना दें और फिर हम उसे गिरहन करें ऐसे हमारे मन में भाह होने चाहिए तो मैं भगवान की को भोग लगा रही हूं बिंती कर रही हूं भगवान से कि भगवान गिरहन करो और भगवान से बिंती करूंगी भगवान गिर्यान करे और पिर्शाद बना दे भोग को तो अब हम चलते हैं पूजा की तैयारी करते हैं तो जैसे मेरे पास एक अदसी व्रत की किताब है इससे हम कथा पढ़ेंगे और हाथ में फूल लेके हम एक अदसी माता की कथा कहेंगे आज परिवर्तिनी एक अदसी है कथा अमारी हो चुकी है अब हम करते हैं गनित जी की आरती उसके बाद करते हैं हम अपने काना जी की आरती और आरती हो चुकी है अब भगवान से बिंती करेंगे भगवान से बिंती करेंगे कि जो भी पूजा में हमसे कमी गलती जो भी कुछ हो गई हमें छमा करना प्रातना अर्चना करेंगे भगवान से दो मिनट के लिए मानसिक पूजा भी करेंगे भगवान की तो अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना अगर मेरे काना जी का आप फुल रूटीन देखना चाते हैं सेवा का तो कमेंट करके मुझे बताना मैं आपको जल्दी पना के दूँगी वीडियो थैंक यू